हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, अभी अगर आपको किसी को एक व्हाट्सएप मैसेज भेजना होता है और आप चाहते हैं कि एक बार वो देख ले तो आप उसके बाद उसको डिलीट कर दे, तो आप क्या करते हैं? सबसे पहले तो आप जाते हैं अपने व्हाट्सएप में और वो जो भी फ़ोटो होता है, जैसे मान लीजिए कि मैं ये फ़ोटो एक खींच के भेज रहा हूँ, तो भेजते हैं। और फिर अगर जब वो बंदा आपका ये व्हाट्सएप मैसेज देख लेता है और आपको पता चल जाता है कि उसने देख लिया है, तो उसके बाद आप क्या करते हैं कि इसको डिलीट फ्रॉम एवरीवन करते हैं। तो उसके बाद जाके ये आपका मैसेज जो है वो डिलीट होता है। तो अभी व्हाट्सएप में एक नया अपडेट आया है जिसकी मदद से ये बार बार आपको खुद से डिलीट नहीं करना पड़ेगा। ऑटोमेटिकली अगर आप ऐसा कोई मैसेज भेजेंगे तो वो एक बार वो जब भी बंदा वो देखेगा उसके बाद वो मैसेज ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा, दोबारा उसको वो देख नहीं पाएगा। तो सब कुछ बताऊंगा आपको इस video में, आप इस वीडियो का एक भी स्टेप मत मिस कीजिएगा। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बता दूं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तुरंत कर लीजिए, क्योंकि हम हमारे चैनल पे ऐसे ही टिप्स और ट्रिक्स के वीडियोस लेके आते रहते हैं। और साथ ही इस बेल वाले आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि हमारी सभी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इस ट्रिक को अपने फ़ोन में करने के लिए सबसे पहले तो आपका जो व्हाट्सएप है वो अपडेटेड होना चाहिए दोनों फ़ोन में, जिस फ़ोन से आप ये मैसेज भेज रहे हैं उसमें भी और जिस फ़ोन में ये मैसेज जा रहा है वहाँ पे भी आपको ये व्हाट्सएप का जो वर्जन है वो आपको अपडेटेड रखना पड़ेगा। मतलब प्ले स्टोर से जाके आप अपना व्हाट्सएप अपडेट कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि मान लीजिए मुझे जो भी मैसेज भेजना है तो मैं एक फ़ोटो क्लिक करके इसको भेजता हूँ और उसके बाद ये देखिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे 1 लिखा है, सेंड बटन के बगल में आपको एक छोटा सा 1 लिखा हुआ दिख जाएगा। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आपको एक मैसेज मिलेगा, photo set to one view. दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको वन व्यू का मतलब बता दूं कि ये होता क्या है। वन व्यू का मतलब ये होता है कि कोई भी इंसान जिसको आपने ये मैसेज भेजा है वो सिर्फ एक ही बार इस मैसेज को देख पाएगा। अगर उसने इस मैसेज को देख लिया और दोबारा देखने की कोशिश करेगा तो वहाँ पर ये मैसेज नहीं दिखेगा, वहाँ से ये मैसेज हट जाएगा। तो अभी जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे इसको सेंड करता हूँ तो ये देखिए नॉर्मली ये मैसेज नहीं जाएगा, यहाँ पे 1 लिख के आया है और फ़ोटो, ये फ़ोटो है और ये एक बार देखने के लिए इसलिए ऐसा करके मैसेज आया है। और इसके बाद ये देखिए जिसको भी मैंने मैसेज भेजा है वहाँ पे देखिए यहाँ पे भी उसी तरीके से गया है, फ़ोटो लिखा हुआ है और 1 लिखा हुआ है। और अगर मैं यहाँ पे इसको ओपन करूँ तो ये ओपन तो हो जाएगा, ओपन हो जाएगा और यहाँ पे फ़ोटो वो देख लेगा। और उसके बाद आप जैसे ही इसको बंद करेंगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये ओपनड लिख के आ जा रहा है। और इसके बाद अगर दोबारा इस पर मैं क्लिक करूँगा तो कुछ नहीं होगा और ये मैसेज नहीं ओपन होगा।
और यहाँ पे भी जिस फ़ोन से आपने मैसेज भेजा है वहाँ पे भी यहाँ पे आपको एक ओपनड लिख के मैसेज आ जाएगा कि ये जो फ़ोटो है खोल दिया गया है और अब ये दोबारा ये नहीं ओपन होगा। तो दोस्तों बहुत ही कमाल का ट्रिक है, इसकी मदद से आपको बार बार ये मैसेज अपना जो भेजते हैं उसको डिलीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दोस्तों एक चीज़ और आपको बता दूं, ये जो अभी अपडेट आया है सिर्फ फ़ोटो और वीडियो भेजते टाइम आया है। और अगर आप कोई एक टेक्स्ट मैसेज भेजते हैं ना तो उसमें आप ऐसा कुछ नहीं कर सकते हैं कि एक बार पढ़ लिया तो दोबारा नहीं ओपन कर सकता, उसके लिए अभी कोई भी नया अपडेट नहीं आया है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपसे नेक्स्ट वाले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।